हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आज के वीडियो में बीपीएससी 67वीं Khan Sir का सेट फोर शुरू करेंगे। सेट तीन तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। इससे पहले चैनल पर डॉक्टर रजनीश कुमार सर के द्वारा बीपीएससी 67वीं के लिए एक Practice Set निकाला गया था, वो हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसमें टोटल पंद्रह Practice Set आपको मिल जाएगा। तो चलिए सेट फोर को शुरू कर लेते हैं।
हमारा पहला क्वेश्चन है, टार्डिग्रेड किससे संबंधित है? चंद्रमा पर इजरायली मिशन से। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। इसे एक इजरायली अंतरिक्ष यान बेरसेट पर भेजा जा रहा था जो हाल ही में चंद्रमा पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रीट द्वीप अवस्थित है भूमध्य सागर में। क्रीट द्वीप भूमध्य सागर में स्थित है। यह ग्रीक द्वीपों का सबसे बड़ा और सबसे अधिक आबादी वाला द्वीप है। गिग वर्कर से आपका क्या अभिप्राय है? पारंपरिक नियोक्ता कर्मचारी संबंध के बाहर श्रमिक से। निम्नलिखित देश में से कौन सा देश इजराइल के साथ अब्राहम समझौते पर हस्ताक्षर किया है? अब्राहम समझौते के माध्यम से इजराइल और दो अरब खाड़ी राज्यों संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन ने औपचारिक और सार्वजनिक रूप से राजनयिक संबंध स्थापित किए हैं। यूएई और बहरीन इजराइल के साथ राजनयिक संबंध खोलने वाले तीसरे और चौथे अरब देश हैं। मिस्र और जॉर्डन पहले दो देश थे, तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। ईज 3.0 इंडेक्स निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? बैंकिंग से। ईज का उद्देश्य स्वच्छ और स्मार्ट बैंकिंग को संस्थागत बनाना है। फाइव स्टार गांव योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो यहाँ पर गलत कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, यह डाक विभाग द्वारा शुरू किया गया और पांच ग्रामीण डाक सेवकों की एक टीम द्वारा कार्यान्वित किया गया है, तो ये सही है। सभी डाक उत्पादों और सेवाओं को फाइव स्टार गांवों की योजना के तहत ग्रामीण स्तर पर उपलब्ध विपणन और प्रचारित किया जाएगा। ऑप्शन बी भी सही है। योजना के तहत यदि कोई गांव चार डाक योजनाओं के लिए सार्वभौमिक कवरेज प्राप्त करता है तो उस गांव को चार सितारा दर्जा प्राप्त होगा, ये भी सही है। सबसे पहले महाराष्ट्र में यह एक प्रायोगिक परियोजना के रूप में शुरू की गई है, तो ऑप्शन डी भी सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। Next question, global generation unlimited एक पहल है, तो ये जो है यूनिसेफ की एक पहल है, ऑप्शन बी हो जाएगा यूनिसेफ की। विश्व जल विकास रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संगठन की एक प्रमुख रिपोर्ट है? संयुक्त राष्ट्र की।
स्पाइस प्लस पोर्टल किससे संबंधित है? स्पाइस प्लस एक नया वेब आधारित फॉर्म है। Spice plus ease of doing business के प्रति भारत सरकार की विभिन्न पहलों और प्रतिबद्धता का हिस्सा है। कंपनी निगमन प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए एमसीए ने अन्य पंजीकरण फर्म के साथ एक नए वेब आधारित फर्म स्पाइस प्लस की शुरुआत की है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। माउंट सीनाबुंग ज्वालामुखी सक्रियता के लक्षण के कारण चर्चा में रहा। यह ज्वालामुखी किस देश में अवस्थित है? इंडोनेशिया में। माउंट सीनाबुंग ज्वालामुखी उत्तर सुमात्रा इंडोनेशिया में अवस्थित है। छात्र उद्यमिता कार्यक्रम किसके द्वारा लॉन्च किया गया? नीति आयोग के द्वारा। फेक न्यूज के खतरे से निपटने के लिए सत्यमेव जयते नाम से एक डिजिटल मीडिया साक्षरता कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य द्वारा की गई है? केरल के द्वारा। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। मेघालय की मौसमई गुफा में जियोरिसा मसमईसिन्स नामक प्रजाति की खोज की गई है। यह निम्न में से किससे संबंधित है? सूक्ष्म घोंघे की प्रजाति से संबंधित है। ऑप्शन ए हो जाएगा, सूक्ष्म घोंघे की प्रजाति। धान की फसल का ब्लास्ट रोग किस फंगस के कारण होता है? मैग्नाफोर्थ ओरिजा के कारण। धान की फसल का ब्लास्ट रोग मैग्नाफोर्थ ओरिजा नामक फंगस के कारण होता है। यह धान के पौधे के जमीन से ऊपर के सभी हिस्सों को प्रभावित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य 6000 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मानवयुक्त पनडुब्बी से। ऑप्शन ए हो जाएगा। यह भारत का पहला अद्वितीय मानवयुक्त महासागर मिशन है, जिसका उद्देश्य गहरे समुद्र में अन्वेषण और दुर्लभ खनिजों के खनन के लिए पनडुब्बी के माध्यम से व्यक्तियों को भेजना है। यह गहरे पानी के नीचे अध्ययन के लिए तीन व्यक्तियों को मत्स्य 6000 नामक मानवयुक्त पनडुब्बी में 6000 मीटर की गहराई तक समुद्र में भेजेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगा खान के नेतृत्व में लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग की। आगा खान के नेतृत्व में 1 अक्टूबर 1906 को मुसलमानों का एक शिष्टमंडल तत्कालीन वायसराय लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिला। शिष्टमंडल ने प्रांतीय, केंद्रीय एवं स्थानीय निकाय में निर्वाचन के लिए मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग की। इसके जवाब में मिंटो ने मुसलमानों को यह आश्वासन दिया कि उनके राजनीतिक अधिकारों की रक्षा भारत में की जाएगी।
निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ? स्वदेशी आंदोलन के कारण। स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप 1905 ईस्वी में हुई, जिसमें ब्रिटिश वस्तुओं का बहिष्कार किया गया और स्वदेशी उत्पादन को प्रोत्साहित दिया गया। गरम दल के जो समर्थक स्वदेशी आंदोलन को पूरे भारत में लागू करना चाहते थे, जबकि नरम दल के समर्थक स्वदेशी आंदोलन को सिर्फ बंगाल तक सीमित रखना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस दो भागों नरम दल और गरम दल में विभाजित हो गई थी? सूरत अधिवेशन में। कांग्रेस का सूरत अधिवेशन 1907 ईस्वी में सूरत में संपन्न हुआ था। ऐतिहासिक दृष्टि से यह अधिवेशन अति महत्वपूर्ण था। गरम दल तथा नरम दल के आपसी मतभेदों के कारण इस अधिवेशन में कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन 28 दिसंबर 1850 ईस्वी को अठारह सौ पचासी ईस्वी को मुंबई में स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के भवन में आयोजित हुआ, जिसमें कुल बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया। Next question, Montagu Chelmsford report किस अधिनियम का आधार बनी? भारत सरकार अधिनियम 1919। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी। भारत सरकार अधिनियम 1919 को मॉन्टेग्यू ने संसद द्वारा निर्मित सरकार और भारत के प्रतिनिधियों द्वारा सरकार के बीच सेतु की संज्ञा दी। बिहार में समाजवादी विचारधारा के प्रसार का श्रेय जाता है। 1932 से 34 ईस्वी के दौरान युवा कांग्रेस जनों के एक वर्ग ने कांग्रेस के भीतर ही रहकर संगठन को वामपंथ की ओर प्रेरित करने के लिए समाजवादी पार्टी बनाई, जिसके प्रमुख सदस्य जयप्रकाश नारायण, अच्युत पटवर्धन, यूसुफ मेहर अली, अशोक मेहता और मीनू मसानी थे। इस पार्टी ने देश में समाजवादी विचारधारा का प्रचार किया। तो ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल का पदभार ग्रहण किए थे वो कौन थे? सी राजगोपालाचारी। निम्नलिखित में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 ईस्वी में हुआ था? तीसरा गोलमेज सम्मेलन। तीसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में 17 नवंबर 1932 को हुआ था। यह नाममात्र का सम्मेलन था क्योंकि इसमें कांग्रेस और ब्रिटेन की लेबर पार्टी ने भाग लेने से मना कर दिया था। इस सम्मेलन में एक श्वेत पत्र जारी किया गया जो बाद में भारतीय शासन अधिनियम 1935 का आधार बना। भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 1876 ईस्वी में आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर कलकत्ता में इंडियन एसोसिएशन नामक संस्था खोली थी। इसके द्वारा उन्होंने वैधानिक आंदोलन का प्रचार किया। उन्होंने बंगाली नामक एक समाचार पत्र भी निकाला।
जनरल डायर को लंदन में किस व्यक्ति ने गोली मारी थी? उधम सिंह ने। उधम सिंह गदर आंदोलन के एक कार्यकर्ता थे। 1919 ईस्वी के जलियांवाला बाग का नरसंहार जनरल डायर ने किया था। इसी का बदला लेने के लिए उधम सिंह ने जनरल डायर को गोली मारकर हत्या कर दी। निम्नलिखित में से कौन नरमपंथियों में नहीं थे? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक गरम दल के सदस्य थे। इनके अन्य सहयोगियों में लाला लाजपत राय एवं विपिन चंद्र पाल थे। इन लोगों को नरमपंथियों द्वारा अंग्रेजी सरकार से प्रार्थना एवं अनुयायी की नीति पसंद नहीं थी। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करता है? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 9 सितंबर 1972 को लागू किया गया। वन्य जीवों की तस्करी, अवैध शिकार से रक्षा एवं संस्करण के लिए सरकार द्वारा वन्यजीव संस्करण अधिनियम 1972 में पारित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें। कुछ राज्य दिया गया है और राज्यों में से किसमें उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा 200 से 300 सेंटीमीटर के बीच होते हैं, जैसे पश्चिमी घाट, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम में उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन पाए जाते हैं, जबकि हिमाचल प्रदेश में मुख्यतः उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती ये वन पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। निम्न युग्मों पर विचार कीजिए, ऑप्शन में दिया गया है और कौन सा युग्म सही सुमेलित है। पहला ऑप्शन कार्डमम पहाड़िया कोरोमंडल तट, तो ये गलत है। कार्डमम की पहाड़ियाँ केरल के दक्षिण पूर्वी तथा तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिमी भागों के बीच में स्थित है। दूसरा कैमूर की पहाड़ियाँ कोंकण तट, ये भी गलत है। कैमूर की पहाड़ी मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित है। तीसरा देखिए महादेव की पहाड़ियाँ मध्य भारत, तो ये सही है। मिकिर की पहाड़ियाँ पूर्वोत्तर भारत, तो ये भी सही है। ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में फसल सघनता है एक पॉइंट चार तीन प्रतिशत। प्रथम हरित क्रांति मुख्यतः संबंधित थी गेहूं से, ऑप्शन बी हो जाएगा गेहूं से। 1960 के दशक के आरंभिक चरण में कृषि में कुछ नई तकनीकों की शुरुआत की गई जो विश्व भर में हरित क्रांति के नाम से प्रसिद्ध हुई। इन तकनीकों का प्रयोग सबसे पहले गेहूं की खेती के लिए तथा दूसरे दशक में धान की खेती के लिए किया गया। अर्थात प्रथम हरित क्रांति गेहूं तथा द्वितीय द्वितीय हरित क्रांति जो है चावल से संबंधित है। सितंबर 21 में किस राज्य ने मातृभूमि योजना शुरू करने की घोषणा की है? उत्तर प्रदेश ने।
किसान कॉल सेंटर की स्थापना कब की गई थी? 2004 ईस्वी में। भारत के निम्न में से किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं? दक्षिण पूर्व में। भारत में निम्नलिखित भौमिकीय शैलक्रमों में से किसमें लौह अयस्क का समृद्ध भंडार पाया जाता है? धारवाड़ क्रम में। क्वार्ट्जाइट कायांतरित होता है बलुआ पत्थर से, ऑप्शन सी हो जाएगा बलुआ पत्थर से। निम्नलिखित युग्मों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आपको गलत कथन को चुनना है। तो ऑप्शन ए देखिए, मिकिर पहाड़िया दक्षिण भारत, ये सही है। महादेव पहाड़िया कोंकण तट, ये भी सही है। कैमूर पहाड़िया पूर्वोत्तर भारत, ये गलत है और आपको गलत को ही चुनना है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कैमूर पहाड़िया मध्य प्रदेश में स्थित है, न कि पूर्वोत्तर भारत में। निम्नलिखित राज्यों में से कौन पटकाई पहाड़ियों से संलग्न नहीं है? त्रिपुरा। पटकाई रेंज भारत की उत्तर पूर्वी सीमा बर्मा से लगी हुई पहाड़ियां हैं। पटकाई रेंज में भारतीय राज्य नागालैंड, मेघालय, मिजोरम और मणिपुर हैं। निम्नलिखित में कौन अक्साई चीन का भाग है? लद्दाख पठार। अक्साई चीन की अवस्थिति भारत चीन सीमा के सम्मिलन स्थल पर है। इन भारतीय भूभाग पर वर्ष उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन ने कब्जा कर लिया है। लद्दाख पठार अक्साई चीन क्षेत्र में है। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर भी आपको गलत को ही चुनना है। चांगला दर्रा जम्मू एवं कश्मीर सही है। रोहतांग हिमाचल प्रदेश ये भी सही है। बोमडीला अरुणाचल प्रदेश ये भी सही है। सेला उत्तराखंड तो ये गलत है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। विद्युत उत्पादन क्षमता के मामले में 2021 भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान। विद्युत उत्पादन के मामले में भारत का अमेरिका और चीन के बाद विश्व में तीसरा स्थान है। कजाकिस्तान की नई राजधानी कौन सी है? नूर सुल्तान। 30 वर्षों तक कजाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे नूर सुल्तान नजर नजरबायेव के इस पद से इस्तीफा के पश्चात उनके सम्मान में देश की राजधानी अस्ताना का नाम उनके ही नाम पर नूर सुल्तान रखा गया है। 9 सितंबर 2021 को भारतमाला परियोजना के तहत देश की पहली इमरजेंसी एयर स्ट्रिप का उद्घाटन कहाँ हुआ है? बाड़मेर, राजस्थान में। नागरिकता के अर्जन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए देखिए, प्रत्येक व्यक्ति जिसका भारत में स्वतंत्रता के समय या उसके पश्चात जन्म हुआ है वह भारत का नागरिक है, तो ये गलत है। व्यक्ति जिसका जन्म भारत में 26 जनवरी 1950 को या उसके पश्चात जन्म हुआ है तो जन्म से भारत का नागरिक होगा। ऑप्शन बी, कोई व्यक्ति जो भारत के बाहर 26 जनवरी 1950 को था उसके पश्चात जन्मा था, जन्म से ही भारत का नागरिक होगा यदि उसके माता या पिता में से कोई एक जन्म के समय भारत का नागरिक था।
सही है। यदि कोई नया क्षेत्र भारत का भाग बन जाता है तो वहाँ के निवासी स्वतः ही भारत के नागरिक बन जाते हैं, ये भी सही है। नागरिकता अधिनियम 1955 में नागरिकता के अर्जन के पांच तरीके बनाए गए, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संसद के सामूहिक विशेषाधिकार है। पहला देखिए, संसद की कार्यवाहियों के प्रकाशन का अधिकार, तो ये सही है। सदन के बाहरी व्यक्तियों को अपवर्जित करने का अधिकार, ये भी है। आंतरिक विषयों को विनियमित करने का अधिकार, ये भी सही है। विशेषाधिकार भंग करने के भंग के लिए अपने सदस्यों को दंड देने का अधिकार, ये भी है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ई हो जाएगा। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया है? 8 सितंबर को। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करने का पदानुक्रम है। तो सबसे पहले जो है अनुच्छेद 118(4 के अनुसार लोकसभा का अध्यक्ष संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा। लोकसभा का अध्यक्ष, अगर लोकसभा का अध्यक्ष जो है अनुपस्थित रहे तब संयुक्त बैठक में उपाध्यक्ष अध्यक्षता करेगा, लोकसभा का उपाध्यक्ष। यदि वह भी अनुपस्थित हुआ तो राज्यसभा का उपसभापति अध्यक्षता करेगा, राज्यसभा का उपसभापति। यदि राज्यसभा का उपसभापति भी अनुपस्थित हुआ तो सदन द्वारा तय कोई भी व्यक्ति बैठक की अध्यक्षता करेगा। तो इसके बाद ऑप्शन चार होगा। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी हो जाएगा, एक तीन दो चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, शून्यकाल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला देखिए, इसका उल्लेख संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही के नियमों में है, तो ये गलत है। प्रश्नकाल के विपरीत शून्यकाल का संसद की किसी भी सदन की कार्यवाही में वर्णन नहीं है। दूसरा, इस काल के दौरान कोई विषय उठाने के लिए पूर्व सूचना देने की आवश्यकता नहीं होती, सही है। यह समय संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के तुरंत बाद आता है, ये भी सही है। यह संसद के दोनों सदनों में प्रत्येक बैठक का पहला घंटा होता है, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पर आपको गलत कथन को चुनना है। तो ऑप्शन ए देखिए, प्रत्येक पंचायत अपने प्रथम अधिवेशन की तारीख से पाँच वर्षों की अवधि तक कार्य करेगी, सही है। यदि पंचायत पहले ही विघटित कर दी गई है तो विघटन की तारीख के पाँच माह के भीतर निर्वाचन हो जाना चाहिए, तो ये गलत है और आपको गलत को ही चुनना है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंचायत का निर्वाचन विघटन की तारीख से छः माह के भीतर पूरा हो जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन, कौन सा देश दो साल के बच्चों को कोरोना वैक्सीन लगाने वाला विश्व का पहला देश बना है? क्यूबा।
भारतीय निर्वाचन आयोग के संबंध में निम्न कथनों में कौन सा कथन सही है? तो पहला देखिए, निर्वाचन आयोग मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य आयुक्तों से मिलकर बनेगा जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी, सही है। संविधान के भाग 15 के अनुच्छेद 324 से 329 में निर्वाचन संबंधी उपबंध दिए गए हैं, ये भी सही है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक अपने पद पर बने रहते हैं, तो ये गलत है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से उसी रीति व आधारों पर ही हटाया जा सकता है जिस रीति व आधारों पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है। ऑप्शन डी, अनुच्छेद तीन सौ उनतीस निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप का वर्जन का वर्जन करता है, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान में अंतर्विष्ट मूल कर्तव्यों के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? तो पहला देखिए, मूल कर्तव्य रीट आधारित आधारिता के माध्यम से परिवर्तित किए जा सकते हैं, तो ये सही है। मूल कर्तव्य संविधान के अंगीकरण के समय से इसका एक भाग है, तो ये गलत है, क्योंकि मूल कर्तव्य संविधान के लागू होने के समय इसका भाग नहीं था। वर्ष 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से इसको लागू किया गया। ऑप्शन सी, मूल कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के अनुसार संविधान का एक भाग बने, तो ये सही है। मूल कर्तव्य केवल भारत के नागरिकों पर ही लागू होते हैं, ये भी सही है। तो ऑप्शन ई इसका सही उत्तर हो जाएगा, एक से अधिक। भारतीय संविधान में वयस्क मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई, यह किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया? इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा। संविधान में 1976 में बयालीसवें संशोधन के तहत कौन सा शब्द नहीं जोड़ा गया था? लोकतांत्रिक, लोकतांत्रिक जो है ये नहीं जोड़ा गया था। 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसमें संशोधन किया गया था, जिसमें तीन नए शब्द समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या पंथनिरपेक्ष जो होता है, और इसके बाद अखंड अखंडता को जोड़ा गया था, लेकिन लोकतांत्रिक को नहीं जोड़ा गया था। किलिमंजारो है एक किलिमंजारो अपने तीन ज्वालामुखी शंकु, कीबो, मवेंजी और सीरा के साथ पूर्वोत्तर तंजानिया में एक निष्क्रिय स्ट्रेटो ज्वालामुखी है। तो किलिमंजारो जो है ये एक ज्वालामुखी है। ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? तो क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा एशिया है, तो ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है क्षेत्रफल के अनुसार। सितंबर 21 में भारत सरकार ने किस राज्य के साथ कार्बी आंगलोंग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? असम के साथ।
संसार की छत किसे कहते हैं? पामीर मध्य एशिया में स्थित एक प्रमुख पठार एवं पर्वत है, जिसकी रचना हिमालय, तियनशान, काराकोरम, कुनलुन और हिंदुकुश श्रृंखलाओं के संगम से हुआ है। पामीर विश्व के सबसे ऊंचे पहाड़ों में से है, इसे संसार की छत भी कहते हैं। तो ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? नवीन मोड़दार पर्वत में। विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला है। विश्व की सर्वाधिक सबसे लंबी जो पर्वत श्रृंखला है इंडीज है। तो ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। सितंबर 21 में IUCN world conservation congress 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? फ्रांस में किया गया। पेनाइन यूरोप, अपलेशियन अमेरिका और अरावली भारत उदाहरण है पुरानी पर्वत श्रृंखला के। दक्षिण अमेरिका में मध्य अक्षांशीय घास में मैदान का क्या नाम है? दक्षिण अमेरिका में मध्य अक्षांशीय घास में मैदान का नाम पंपास है। ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं, पंपास होगा। दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। मध्यकालीन भारत के शासक कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली सल्तनत के पहले शासक और गुलाम वंश के संस्थापक भी थे। ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता था। मोहम्मद गोरी की मृत्यु के बाद चूंकि इसका अपना कोई पुत्र नहीं था, इसलिए लाहौर की जनता ने मोहम्मद गोरी के प्रतिनिधि कुतुबुद्दीन ऐबक को लाहौर पर शासन करने का निमंत्रण दिया। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? आठ तेलुगु कवि। गोलकुंडा को वर्तमान में क्या कहा जाता है? वर्तमान में हैदराबाद कहा जाता है। फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक भारत में किस राजा के शासनकाल में आया था? देवराय द्वितीय के शासनकाल में, ऑप्शन सी हो जाएगा। देवराय द्वितीय के समय इटली के यात्री निकोलो कोंटी 1421 ईस्वी को विजयनगर की यात्रा पर आया था। अरब यात्री अब्दुल रज्जाक भी देवराय द्वितीय के शासनकाल चौदह सौ तिरासी चौदह सौ तैंतालीस ईस्वी में भारत भ्रमण पर आया था, जिसके विवरणों से विजयनगर राज्य के इतिहास के बारे में पता चलता है। किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक देश में राज्य किया? तुगलक वंश और सबसे कम खिलजी वंश। सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल को नखलिस्तान कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को, ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। मोहनजोदड़ो को सिंधु घाटी सभ्यता का नखलिस्तान कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है बाग। नव नालंदा महाविहार की प्रसिद्धि का मुख्य कारण कौन सा है? पाली अनुसंधान केंद्र।
भारत के प्रमुख संप्रदायों बौद्ध तथा जैन दोनों में ही समान रूप से निम्नलिखित विशेषताएं पाई जाती है। कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही है। किस भारतीय राजा ने सिकंदर का झेलम के तट पर कड़ा मुकाबला किया किंतु अंततः पराजित हुआ? पोरस ने। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा पोरस। सिकंदर का प्रतिरोध करने वाला प्रथम भारतीय शासक पोरस था, जो झेलम नदी के तट पर हुए युद्ध में सिकंदर से पराजित हुआ था। सिकंदर ने उसकी वीरता से प्रभावित होकर उसका राज्य वापस कर दिया और उसे अपना मित्र बना लिया। प्राचीन भारत की लिपियों में से कौन सी लिपि दाएं से बाएं की तरफ लिखी जाती है? खरोष्टी लिपि। ऑप्शन बी हो जाएगा खरोष्टी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर आपको सही कथन को चुनना है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अंतिम शुंग राजा देवभूति की हत्या उसके ब्राह्मण मंत्री वसुदेव कण्व द्वारा कर दी गई। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा तत्व वैदिक सभ्यता में नहीं पाया जाता है? विकसित शहरी जीवन की सुविधाएं। प्राचीन भारत की प्रमुख मानव निर्मित झील गिरनार के निर्माण तथा मरम्मत से कौन संबंधित नहीं था? समुद्रगुप्त जो है ये संबंधित नहीं था। विंसेंट स्मिथ द्वारा किस भारतीय शासक को भारत का नेपोलियन कहा गया है? समुद्रगुप्त को। ऑप्शन बी हो जाएगा समुद्रगुप्त। चंद्रगुप्त प्रथम और कुमार देवी का पुत्र समुद्रगुप्त गुप्त वंश का एक शक्तिशाली राजा था। उसने लगभग पूरे भारत को जीत लिया था। वो कभी किसी युद्ध में नहीं हारा। इतिहासकार वी ए स्मिथ ने उसे भारत का नेपोलियन कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा गलत है? तो यहाँ पर गलत कथन को चुनना है, तो ऑप्शन ए देखिए, बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु में हुआ था, तो ये सही है। महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी में हुआ था। बी देखिए, उन्होंने बोधगया में ज्ञान की प्राप्ति की, ये भी सही है। उन्होंने वेदों के प्रामाणिकता को स्वीकार किया किंतु कर्मकांड की आलोचना की, तो ये गलत है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने वेदों के प्रामाणिकता को अस्वीकार कर दिया तथा चार आर्य सत्यों का प्रचार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ई लॉट्स का संबंध है शिक्षा विभाग से। जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ? रॉलेट सत्याग्रह। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता समर्थक नेताओं डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी के विरोध में पंजाब के अमृतसर में जलियांवाला बाग में एक बड़ी शांतिपूर्ण भीड़ जमा हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर भारत का पहला बायोडीजल रिफाइनरी कहाँ स्थापित किया गया है? पटना में। ब्राइट स्टार अभ्यास किस देश में आयोजित एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है? मिस्र में।
बिहार के किस शहर को हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाया जा रहा है? राजगीर और बोधगया को। ऑप्शन ई हो जाएगा एक से अधिक। शीघ्रोत्पादी रिएक्टर में बिजली पैदा करने वाला एक नाभिकीय रिएक्टर जो बिजली उत्पन्न करता है विखंडन प्रक्रिया के द्वारा। ऑप्शन ए हो जाएगा विखंडन प्रक्रिया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर विकिरण निम्न में से किस परास में दिखता है? सौर विकिरण विद्युत चुंबकीय विकिरण होता है जो सूर्य से ऊष्मा या प्रकाश के रूप में प्राप्त होता है। यह एक प्रकार की ऊर्जा होती है। सूर्याताप पृथ्वी की समतल सतह पर प्रति इकाई क्षेत्र पर प्राप्त ऊर्जा सौर विकिरण है। सौर विकिरण का परास 100 नैनोमीटर से ten to the power ten to the power six nanometre तक विस्तृत होती है, लेकिन दृश्य प्रकाश 400 से 700 नैनोमीटर परास में दिखता है। तो ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोखरण सेकेंड पोखरण दूसरा जो है परीक्षण कब किया गया था? 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति होती है तरंग एवं कण दोनों के समान होती है। रडार का आविष्कारक कौन था? रॉबर्ट वाटसन। ऑप्शन ए हो जाएगा रॉबर्ट वाटसन। अगला क्वेश्चन, पढ़ने में काम आने वाले ग्लासेज किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? उत्तल लेंस से। ऑप्शन बी हो जाएगा। उत्तल लेंस एक गोलाकार लेंस होता है जो कि बीच से मोटा तथा किनारे से जो है किनारों से पतला होता है। उत्तल लेंस अपने पास से गुजरने वाले संपूर्ण प्रकाश को एक बिंदु पर केंद्रित कर देता है। उत्तल लेंस में वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक, आभासी तथा उल्टा बनता है। आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य पर मिला? प्रकाश विद्युत प्रभाव पर। पीतल निम्न की मिश्र धातु है। पीतल जो है तांबा एवं जस्ता की मिश्र धातु है। किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें जिसमें आइसोटोप एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान होती है परंतु परमाणु भार अलग अलग होता है, उन्हें समस्थानिक कहा जाता है या आइसोटोप कहा जाता है। इनमें प्रत्येक परमाणु में समान प्रोटॉन होते हैं जबकि न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग होती है। इस कारण परमाणु संख्या तो समान रहती है लेकिन परमाणु का द्रव्यमान अलग अलग हो जाता है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ई हो जाएगा। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। तो भौतिक परिवर्तन का जो उदाहरण है, हवा में चांदी के बर्तनों का काला होना, ये रासायनिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का जलना ये भी रासायनिक, दूध से दही बनना ये भी रासायनिक, लकड़ी का जलना ये भी रासायनिक। तो ऑप्शन जो है इसका ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। भौतिक प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसमें कारक को हटा देने पर भौतिक प्रक्रिया में भाग लेने वाला पदार्थ पुनः अपनी पूर्ववर्ती अवस्था में आ जाता है। भौतिक प्रक्रिया अस्थायी एवं उत्क्रमणीय होती है। पानी में चीनी का घुलना एक भौतिक परिवर्तन है क्योंकि वाष्पन द्वारा चीनी को पुनः प्राप्त किया जा सकता है।
निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होती है? बीटा कण में। क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में। निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयोग होता है? वनस्पति तेल। रंजीत सिंह को राजा की उपाधि किसने प्रदान की? जमान शाह ने। ऑप्शन ए हो जाएगा जमान शाह। महाराजा रंजीत सिंह को राजा की उपाधि जमान शाह ने दी थी। जमान शाह ने पंजाब पर सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में आक्रमण किया। वापस जाते समय उसकी तोपें चिनाब नदी में गिर गई। रंजीत सिंह ने उन्हें निकलवाकर वापस भिजवा दिया। बदले में जमान शाह ने उसे लाहौर पर अधिकार करने की अनुमति दी। यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा कहाँ से प्राप्त होता था? बिहार से। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? सर चार्ल्स मेटकफ को। ईस्ट इंडिया कंपनी को सुनहरा फरमान कब प्राप्त हुआ था? 1632 ईस्वी में। भारत से पुर्तगाली सत्ता के पतन के कारणों में से कौन सा कारण सही नहीं है? औरंगजेब की व्यापार विरोधी विरोधी नीति, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये सही नहीं है। कलकत्ता की स्थापना से पूर्व अंग्रेजों की बंगाल में विशालतम बस्ती थी हुगली में। ऑप्शन सी हो जाएगा हुगली। कलकत्ता की स्थापना से पूर्व हुगली बंगाल में अंग्रेजों की विशालतम बस्ती थी। ब्रिजमैन के अधीन सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में एक फैक्ट्री हुगली में खोली गई और सोरे, रेशम और चीनी का व्यापार आरंभ किया गया। ये बंगाल की प्रमुख निर्यात सामग्रियां थी। निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? दीवान मनीराम दत्त। ऑप्शन सी हो जाएगा। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वहां के दीवान मनीराम दत्त ने वहां के अंतिम राजा के पौत्र कंदपे कंदपेश्वर सिंह को राजा घोषित करके विद्रोह की शुरुआत की, लेकिन शीघ्र ही विद्रोह का दमन करके मनीराम को फांसी दे दी गई। शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? सलहार के युद्ध में। शिवाजी ने सोलह सौ उनसठ ईस्वी में सलहार के युद्ध में मुगलों को हराया था। विश्व हाथ स्वच्छता दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? पाँच मई को। मार्च 2020 में ही देश में सबसे बड़ी आईटी कंपनी निम्नलिखित में से कौन बनी? टीसीएस। मई 2021 ही में रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर निम्नलिखित में से कौन बने हैं? टी रविशंकर। ऑपरेशन समुद्र सेतु टू निम्नलिखित में से किसने लॉन्च किया है? भारतीय नौसेना। 2021 में सड़कों पर चालक रहित कारों की अनुमति देने वाला पहला देश निम्नलिखित में से कौन बना है? तो पहला देश जो है चीन बना है, तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? एक मई को।
वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला निम्नलिखित में से कौन बनी है? डॉक्टर कृति करंत ने। गुड गवर्नमेंट इंडेक्स 2021 में भारत का निम्नलिखित में से क्या स्थान रहा? भारत का उनचासवां स्थान रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य को ई पंचायत पुरस्कार 2021 मिला है? उत्तर प्रदेश को। सिप्री द्वारा जारी रिपोर्ट में वर्ष 2020 के लिए सैन्य खर्च के मामले भारत का निम्नलिखित में से क्या स्थान रहा? भारत का तीसरा स्थान रहा। मई 2021 में मंगल ग्रह पर लैंडिंग से पहले चीन ने अपने पहले रोवर का नाम निम्नलिखित में से क्या रखा है? जुरोंग। ऑप्शन ए हो जाएगा जुरोंग। भारतीय नौसेना निम्नलिखित में से किस देश की पनडुब्बी के आर आई नानंगला 402 के रेस्क्यू अभियान में शामिल हुई? इंडो इंडोनेशियाई सेना प्रमुख हादी जाहजंतो ने कहा है कि के आर आई नानंगला 402 एक प्रशिक्षण अभियान में हिस्सा ले रही थी जब वह लापता हो गई, तो ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरानवे ऑस्कर अवार्ड की घोषणा हुई है, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड निम्नलिखित में से किस फिल्म को मिला है? नोमैडलैंड को। अप्रैल 2021 में अरब सागर में अभ्यास वरुण 2021 निम्नलिखित में से किन देशों की नौसेनाओं ने किया? भारत और फ्रांस की। भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन बने हैं? Justice N V Ramana. Nelson Mandela विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 निम्नलिखित में से किसे मिला है? रुमाना सिन्हा सहगल को। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? 24 अप्रैल को। 2021 में रासायनिक हथियारों के निषेध के लिए संगठन के बाह्य ऑडिटर निम्नलिखित में से किसे बनाया गया है? गिरीश चंद्र मुर्मू को। 2021 में लीडर समिट ऑन क्लाइमेट में भारत की ओर से निम्नलिखित में से किसे प्रतिनिधित्व किया? नरेंद्र मोदी ने प्रतिनिधित्व किया। अक्टूबर 2021 में जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन इटली में होना है, जबकि भारत कौन से वर्ष में जी ट्वेंटी का आयोजन करेगा? 2023 में। भारत के अड़सठवें चेस ग्रैंड मास्टर निम्नलिखित में से कौन बने हैं? अर्जुन कल्याण। अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? 22 अप्रैल को। नासा के छोटे हेलीकॉप्टर का निम्नलिखित में से क्या नाम है जिसने मंगल ग्रह के तीन उड़ान भरी है? इंजेन्युइटी। ऑप्शन ए हो जाएगा इंजेन्युइटी।
नेपाल स्थित माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला निम्नलिखित में से कौन बनी है? महाराष्ट्र की प्रियंका मंगेश, ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 जारी हुआ है। भारत को निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को 142वां स्थान प्राप्त हुआ है। सीबीएसई एनसीईआरटी पाठ्यक्रम में बदलाव के लिए गठित 12 सदस्यीय समिति के अध्यक्ष कौन है? के कस्तूरी रंगन। सितंबर 2021 में सौर ऊर्जा स्थापित क्षमता में कौन सा राज्य देश में पहले पायदान पर पहुंच गया है? राजस्थान। विश्व धरोहर दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया गया है? 18 अप्रैल को। अप्रैल 2021 में स्पेस एक्स क्रू 2 का निम्नलिखित में से किसने लॉन्च किया है? नासा ने। मई 2021 में निम्नलिखित में से किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा believe what life and cricket taught me release हुई? सुरेश रैना की। इसके बाद देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे दिया गया है, तो आप इसको आराम से सॉल्व कीजिए वीडियो को पॉज करके या स्क्रीनशॉट करके। अगर ये पीडीएफ लेना चाहते हैं आप तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप टेलीग्राम ग्रुप से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। और ये क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप मैथमेटिक्स का क्वेश्चन जो दिया गया है उसको आप सॉल्व कीजिए और नीचे में राइट आंसर भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है एड्स। एचआईवी के द्वारा होने वाला रोग जो है वो एड्स है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? चेचक। कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घात उत्पन्न होता है क्या कहलाता है? हाइड्रोफोबिया। बिहार केसरी से किसे संबोधित किया जाता है? श्री कृष्ण सिंह को, डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को। पुराना बिहार का कितना प्रतिशत जमीन लेकर झारखंड राज्य बना है? तो पुराना बिहार का जो है 45.85 जमीन लेकर, तो ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। निम्नलिखित जीवों में से कौन सा उत्तर पूर्व भारत के लिए स्थानिक है? ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। सितंबर 2021 में जारी इंडिया रैंकिंग 2021 में ओवरऑल कैटेगरी में कौन सा संस्थान पहले स्थान पर रहा? आईआईटी मद्रास। इसके बाद देखिए ये दो ठो मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो आप इसको आराम से सॉल्व कीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में Khan Sir का सेट फोर कंप्लीट हो गया। सेट तीन तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा जल्दी रिप्लाई करने का। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेट फाइव के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।